दोस्तों, ओम मंत्र की ऊर्जा का प्रभाव इतना अधिक होता है कि यह हमें शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रखने में सहायक होती है। सिर्फ यही नहीं, ओम मंत्र के जाप से हमारे चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, जिससे हमारा मन शांत और प्रसन्न रहता है। ओम अर्थात एक ऐसा शब्द जिसमें सृष्टि का हर कण जुड़ा हुआ है, जो एक महान देवता का प्रतीक है, जो संसार अनंत रूपों में आकार, रंग, संरचना, प्रकृति की एक अनंत विविधता धारण करता है। दोस्तों, ओम का प्रतीक हिंदू अवधारणा में सर्वोच्च होने के रूप में पाया जाता है। माना जाता है कि ओम शब्द की ऊर्जा अनंत है, जिसकी कोई सीमा नहीं है, इसीलिए इसे अनंत के देवता शिव का निशान माना जाता है। ओम सार्वभौमिक आत्मा का उद्घोष है और इसे प्रणव मंत्र के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ओम मंत्र की विशेषता है कि यह रहस्यमयता से परिपूर्ण है, इसका कोई अंत या शुरुआत नहीं है। ओम ज्ञान और वास्तविकता का प्रतिबिंब है। दोस्तों, ओम मंत्र के उच्चारण से होने वाले कंपन से हमारे शरीर की ऊर्जा का स्तर उन्नत होता है। ओम के अलावा ऐसा कोई मंत्र नहीं है जो हमारे पूरे शरीर को एक सकारात्मक अनुभव प्रदान करे। प्रणव, जिसे आमतौर पर ओम कहा जाता है, यह शब्द संस्कृत का है। दोस्तों, ओम मंत्र समय के विभाजन की तीन प्रमुख परतों का प्रतिनिधित्व करता है: जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति। ओम मंत्र समय को इन्हीं तीन भागों में विभाजित करता है। ओम सार्वभौमिक चेतना का प्रतिनिधित्व करता है, जो ईश्वर का प्रतीक है। दोस्तों, ओम के उच्चारण से निकलने वाली ध्वनि कोई आम ध्वनि नहीं है। यह चिकित्सकों के लिए चक्रों को खोलकर शरीर को सभी विकारों से मुक्त करती है। दोस्तों, ओम से निकलने वाली ध्वनि ब्रह्मांड में मौजूद हर उस वस्तु का प्रतिनिधित्व करती है जो सकारात्मक ऊर्जा का स्रोत है, अर्थात संपूर्ण संसार की सकारात्मक ऊर्जा का प्रतिनिधित्व ओम से निकलने वाली ऊर्जा में है। दोस्तों, ओम का जाप करने से हमारे चक्र ऊर्जा का निर्माण करते हैं और यह ऊर्जा उनके ऊपर से बहती है। यह ऊर्जा चक्रों के माध्यम से ऊपर आती है और हमारे मस्तिष्क पर प्रभाव करती है। दोस्तों, योग के बारे में जो प्राचीन लिपियां और ग्रंथ मिलते हैं, उन सभी में ओम का विवरण सबसे सर्वोच्च और सर्वश्रेष्ठ मिलता है। बौद्ध और सनातन धर्म के अनुसार ओम शब्द सभी मंत्रों की जननी है, अर्थात सभी मंत्रों का जन्म ओम शब्द से ही हुआ है। दोस्तों, ओम मंत्र की प्रत्येक ध्वनि में हमारे हर चक्र को प्रभावित करने की क्षमता है। यह शब्द हमारी मन रूपी तीसरी अदृश्य नेत्र को खोलकर हमें परमात्मा से मिलाती है, जो मुक्ति का मार्ग है। ओम मंत्र सभी चिंताओं और संसार रूपी किसी भी व्यसन, चिंता, तनाव, काम, क्रोध, मोह और लालच से छुटकारा दिलाकर हमें एक धैर्यवान सर्वोपरि व्यक्तित्व का निर्माण करने का मौका देता है। दोस्तों, om mantra ka jaap करके हम कई तरह के स्वास्थ्य लाभों को प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के शारीरिक और मानसिक लाभ शामिल हैं। दोस्तों, ओम मंत्र हमें योग से जोड़ता है, जो हमारे मन को शांत और स्थिर करने के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, तनाव आज के दौर की सबसे बड़ी और चिंताजनक समस्या है। तनाव को रोकने के लिए लोग कितने ही उपाय करते हैं, लेकिन उन्हें किसी भी उपचार से कोई खास लाभ प्राप्त नहीं होता। तनाव एक ऐसी बीमारी है जिसका कोई पुख्ता इलाज नहीं है और ना ही इसे कभी खत्म किया जा सकता है, क्योंकि तनाव हमारी खुद की भावना है और भावनाओं को नियंत्रित करने के लिए योग ही सबसे उत्तम मार्ग है और योग की शुरुआत ही ओम शब्द से होती है। दोस्तों, ओम का जाप किस तरह हमारे मन और भावनाओं को नियंत्रित करता है, इस विषय में पूरे वैज्ञानिक शोध किए जा चुके हैं। दोस्तों, एक अध्ययन के रिपोर्ट के अनुसार जब हम ओम मंत्र का उच्चारण करते हैं तो यह मंत्र लिम्बिक सिस्टम में गतिविधि को कम करता है, जो तनाव और भावनाओं से जुड़ा मस्तिष्क का हिस्सा है। मस्तिष्क की गतिविधि की निगरानी करके शोधकर्ताओं ने पाया कि ओम मंत्र मस्तिष्क को आराम देता है और इस प्रकार यह हमें तनाव मुक्त रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। दोस्तों, एक और अध्ययन में ओम के जाप को अवसाद यानी डिप्रेशन के इलाज के लिए बहुत उपयोगी बताया गया है। वैज्ञानिक बताते हैं कि जब हम ओम मंत्र का उच्चारण और ध्यान करते हैं, उस समय हमारे मस्तिष्क में एंडोर्फिन्स नामक हार्मोन का स्राव होता है, जो कि हमें तनाव मुक्त और आनंदित महसूस कराता है। यही नहीं, ओम का जाप करने से हमारे शरीर में तनाव और चिंता पैदा करने वाला मुख्य तत्व एड्रेनालाइन का स्तर भी कम होता है। दोस्तों, एड्रेनालाइन हमारे मस्तिष्क में तनाव और चिंता को ट्रिगर करने के लिए जाना जाता है। साफ और आसान शब्दों में कहा जाए तो मंत्र का जाप हमारे मानसिक विकास को बढ़ावा देने के साथ साथ मानसिक संतुलन बनाए रखता है, जिसके परिणाम स्वरूप हमारा मन प्रसन्न रहता है और हम खुद को ऊर्जावान महसूस करते हैं। दोस्तों, एकाग्रता एक वरदान है जो प्राकृतिक है, लेकिन इसे हासिल करना पड़ता है। यह अपने आप विरासत में नहीं मिल सकती। ओम मंत्र का जाप आपको एकाग्रता की चरम सीमा पर ले जा सकता है। यदि आप ध्यान करते हैं तो आप निश्चित ही इस बात से वाकिफ होंगे कि योग की आठ शाखाओं में से छठी धारणा है, जो कि एक संस्कृत शब्द है। धारणा का अर्थ है एकाग्रता और योग से संबंधित सभी प्राचीन लेखों में ओम के जाप से धारणा को जोड़कर दिखाया गया है। हमारे प्राचीन ग्रंथ बताते हैं कि किस तरह हम विभिन्न मंत्रों का जाप करके और ध्यान करके एकाग्रता को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, एक योगी जो अध्यात्म पर अपनी पूरी पकड़ रखता है, वह हमेशा ध्यानमग्न रहता है। वे कहीं होकर भी कहीं और होता है। अर्थात ओम के बिना कोई मंत्र नहीं बन सकता और बिना जाप के और ध्यान के कोई योगी नहीं बन सकता। एकाग्रता प्राप्त करने के लिए मंत्रों का जाप अनिवार्य है। दोस्तों, योग और अध्यात्म चक्रों के आधार पर है। ये चक्र हमारे शरीर में रीढ़ की हड्डी के आखिरी से लेके मस्तिष्क तक मौजूद है। ओम का संबंध इन्हीं चक्रों से है। हमारे शरीर में ये चक्र ऊर्जा का संचार करते हैं, या यह भी कह सकते हैं कि ये चक्र ही हमारे शरीर की ऊर्जा का स्रोत हैं। दोस्तों, जब भी हम ओम मंत्र का जाप करते हैं, तब ओम जाप के उच्चारण के दौरान निकलने वाली ध्वनि हमारे सभी चक्रों को ऊर्जा से भर देती है और इससे हम खुद को संतुलित और ऊर्जावान महसूस करते हैं। ओम की ध्वनि के प्रभाव से चक्र सकारात्मक रूप से प्रक्रिया करने लगते हैं। दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों योग विद्या और आयुर्वेद में भी ओम जाप को हृदय स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद माना गया है। यदि हम लगातार ओम मंत्र का जप करते हैं तो इसे ध्यान के रूप में माना जाता है। दोस्तों, हाल ही के एक अध्ययन में पाया गया कि जब हम ओम मंत्र का जाप मानसिक रूप से निरंतर करते हैं तो इससे हमारा रक्तचाप बेहतर होता है। इसके अतिरिक्त अध्ययन में यह भी पता चला कि ओम मंत्र का जप करने से भी वही फायदे होते हैं जो सिर्फ मेडिटेशन करने से होते हैं, बल्कि ओम मंत्र का जाप ज्यादा प्रभावी ढंग से हृदय स्वास्थ्य को बेहतर करता है। इसी प्रकार के एक और अध्ययन में पाया गया कि ओम शब्द का उच्चारण कोरोनरी हृदय रोग के जोखिम को कम कर सकता है। हमारे विचार ही हैं जो हमें अच्छा बुरा, आलसी तामसी, क्रोधी धैर्यवान इत्यादि बनाते हैं। आज हमारा जो भी व्यक्तित्व है वह हमारे विचारों की ही देन है, इसलिए विचारों का महत्व सबसे अधिक है। लेकिन कोई भी इस बात पर गौर नहीं करता। ओम जाप करने से हमारे मन से सभी नकारात्मक विचार नष्ट होने लगते हैं, क्योंकि हमारे चक्र पूरे शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचरण कर रहे होते हैं। दोस्तों, जिंदगी में कुछ बनने के लिए आपका सकारात्मक होना बेहद जरूरी और अनिवार्य है। इसलिए यदि आप नकारात्मक विचारों से परेशान और ग्रसित हैं तो आपको ओम मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, आप भले ही कितनी ही बड़ी समस्या में या चिंता में हो, यदि आप खुद से नकारात्मकता को दूर रखना चाहते हैं तो आपको उसी समय ओम मंत्र का उच्चारण शुरू कर देना चाहिए। दोस्तों, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।